हेलो फ्रेंट्स, आज की मेरी रेसिपी है, वीट फ्लोर से बनाए हुए बिसकीट्स जो काफी हेल दी भी है और टेस्टी भी है और बनाने में भी बहुत आसान, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक चैनल को सबस्क्राइब और इसे शेय तो अब हम ठीक उसी की तरह और बोल लेंगे और उसका भी मेजरमेंट हमने हटा दिया है इसमें डाल देते हैं चीनी का पाउडर नॉर्मल चीनी को पीस लिया था और उसमें पाउडर डाल दिया है हमें 120 ग्राम और अब हमने एक बड़ा बोल लिया है उसमें डालना है हमें वीट फ्लोर ये देखिए 150 ग्राम के असपस हमने वीट फ्लोर लिया है आप चाहे तो मेदा से भी से बना सकते हैं लेकिन ये मैने काफी हेल्दी बिस्किट से आप बना पे तियार किये हैं अच्छा पाउडर को भी डाल कर आपको बहुत अच्छे से इसे फैटना है यह देखिए बिलकुल इसका जो कलर है एकदम वाइट हो चुका है और यह काफी फलफी हो जाएगा इसको अच्छे से हम फैटेंगे तो यहां पर देखिए मैंने डाल दिया इसे में बेकिंग पाउडर और जो शौप वाले होते है हो तो इसमें आमोनिय वगएरा डालते हैं जिसstep कि उनका बिसकीट काफी हलका हो जाता है तो हलका बनने के मेलैं यह पर बेकिंग पाउडर डा डाला इसमें डाल दिया हमेने ईलाइच्छी का पाउडर और साथ में डाल देंगे बनीला एसेंस आठ से 10 ड्रॉप ही डाले बहुत जादा डालने की ज़रुवत नहीं है और सबको हम अच्छे से बिल्कुल इस तरीके से हाथ से फैटते हुए इसे मिक्स कर लेंगे देखिए एकदम फलफी हो चुका है और इससे जो बिस्किट बनेंगे काफी अच्छे बनें जब भी आप बिस्किट बनाएं तो बिल्कुल हलके हाथों से गुदना है और बेकरी आइटम बनाते समय मेजर्मेंट का बहुत अच्छे से ख्याल रखना है थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूद डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे थोड़ा सा सौफ्टी आटा हमें बन इसको मैं सेट करने के लिए बिल्कुल नहीं रखना है फ्रिज में यहाँ पर मैंने पर्श्मेंट पेपर ले लिया है बटर पेपर ले लिया है नीचे बोड के उपर मैंने बिछा दिया है बटर पेपर को और इसके उपर भी एक बटर पेपर रखेंगे और इसे अब हम ब कर लिया है और यह फोक लेकर मैंने इस पर डिजाइन बनाया के बैक साइड से मैंने ए यह डिजाइन बनाया है और इस से ही इसकी कटिंग करूंगी तो यह काफी सुन्दर लगता है देखने में यहां पर मैंने बेकिंग ट्रेले लिया है उसके उपर बटर पेपर लगा दिया है और अब हम इसे इस तरह से उठा लेंगे आपके पास जो भी पतला सा और चौडा सा यूटेंसिल सो अब उसकी मद पर किनट के बाद मैंने इस कुगीज को निकाल लिया है और यह कुछ इस तरीके से बनकर तयार हुआ है बहुत ही टेस्टी और हली एक कुकीज बनकर तयार हुआ है आप बच्यों को इसे बेजज़ग दे सकते हैं चाय के साथ इसको ख diff로 है सकते हैं बहुत ही ज़्यादा तो आप भी अपने घर में इसे जरूर बनाईए क्योंकि आपने देखा होगा कि मैंने इसमें बहुत सारी चीजों को यूज नहीं किया है बनाने में और बहुत कम चीजों से बनकर ये तयार हो जाता है बहुत इजी वे में बन जाता है तो मिलती हूँ एक और ऐसी ही और नई रेसिपी के साथ तब तक ये लिए टेक केर बाई